बहुत उच्छे कुछ सवाल है तो इसके मोशन के प्रॉप्रम के है क्या रहें एक टावल है जिसकी हाइट 200 फिट है वहाँ से कोई हम एक आपजेक्ट फिरो कर रहे हैं जिसकी इनीशिल स्पीड कितनी है 25 मीटर सेक्ड तो पूछ रहें एक सेकंड के बाद उसकी फाइनल स्पीड क्या रहे है तो भाई थोड़ा सा दिमाग का इस्तमाल करना पड़ता है यह पहली वक्त है यहां में स्प्रंटिंग थी यह फूट पर सेकंड थी अब जब यह फूट पर सेकंड है और डिस्टेंट भी फिट में है तो अबिएस से बात है सारा गेम किस्ता हो रहा होगा फूट पर सेकंड थी हम जी करते रहते हैं जी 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 9.8 वो कब होता है में जब मीटर पर सेकंड पर सेकंड और जब फिट की बात हो ग्रिटेस सिस् पूछ है जादा पूछ है नहीं है बाई तो सीधी साधी बात है 25 में 32 प्यास कर देना 57 फिर्ट पर सेंगिनी जोरिशन पाथ सेंगिन ऐसा एक और बड़ अच्छा सवाल है कि एक बॉल है जिसका मास 1 kg है वो बार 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 बॉल से टकरा के वापस आ रही है जब इनीशील आई थी तो उसकी स्पीड थी 2 मिंटर पर सेकेंड वाफसी में उसकी स्पीड थी 1.5 मिंटर सेकेंड तो मोमैंटम ओच है मेरे भाईज जो मोमैंटम के लिए हमारे पास मास इन-टू-वलॉसिटी नहीं पचा रहती है एक बस जहन में रखतो, जब भी rebound case होगा तो velocity का हमेश हम sum लेने के एक velocity 2 है, एक 1.5 है तो इनका sum लेना 3.5 हो जाएगा mass 1 है, 1 को 3.5 से multiply करो, final answer भी किया जाएगा 3.5 हो जाएगा add up करके 4 से divide कर दो, add up जब हम इनको करेंगे मेरे भाई, इन दोनों का sum 80 आगया, इसका sum कितना आगया, 140 आगया और जब मजीद करोगे 52 तो 192 आचाएगा 192 को जब हम 4 से डिवाइड करेंगे Final answer 48 4 से इसके डिवाइड करेंगे 4 सेकंड के पांच होते तो 5 से डिवाइड करेंगे 6 होते लोग 6 से डिवाइड करेंगे ठीक है जी? ठैंक्स हमाइड